नमो नमः। आज हम आपके लिए विद्या पर संस्कृत में पांच श्लोक लेके आए हैं। उम्मीद है आपको ये पांचों श्लोक पसंद आएंगे। अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल Sanskrit Bodh को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक व शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विद्या पर संस्कृत में पांच श्लोक। विद्या शब्द संस्कृत भाषा से लिया गया है, जो ज्ञान का प्रतीक है। विद्या जीवन में ज्ञान को प्राप्त करने की क्रिया को सूचित करती है। इससे न केवल हमारी सोच विकसित होती है, बल्कि हमें उच्चतर मानसिक और आध्यात्मिक स्तर की प्राप्ति भी होती है। विद्या की प्राप्ति में हमें समझ, अनुभव, विवेक, विचारशीलता और सही निर्णय लेने की क्षमता प्राप्त होती है। देखिए, विद्या भी दो प्रकार की होती है, एक परा, एक अपरा। परा विद्याएं चौदह प्रकार की होती हैं, जैसे शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद, नक्षत्र, वास्तु, आयुर्वेद, वेद, कर्मकांड, ज्योतिष, सामुद्रिक शास्त्र, हस्तरेखा, धनुर्विद्या आदि आदि। ये चौदह परा विद्याएं हैं। ये सभी परा विद्याएं हिंदू धर्म में महत्वपूर्ण हैं और ज्ञान, धर्म, आर्थिक एवं सामाजिक दृष्टि से मान्यता प्राप्त हैं। चलिए हम विद्या पर पांच श्लोक आपको बताने जा रहे हैं, जिसमें पहला श्लोक है विद्या ददाति विनयम विनयाति याति पात्रताम पात्रत्वात् धनम प्राप्नोति धानार्थनम तथा सुखम। अर्थात विद्या ददाति विनयम, विद्या हमें विनय देती है, और विनया आयाति पात्रताम, और विनय विनय पात्रता को प्राप्त कराती है, और पात्रता से धार्मिकता प्राप्त होती है, और धार्मिकता से सुख प्राप्त होता है। अंततः विद्या से सुख की प्राप्ति होती है। यह श्लोक हमें बताता है कि विद्या न केवल ज्ञान देती है, बल्कि हमें विनय और पात्रता की प्राप्ति कराती है। विनय और पात्रता की प्राप्ति से हम धार्मिकता को प्राप्त करते हैं और इससे हमें सुख मिलता है। इस श्लोक में हमें बताया गया है कि विद्या के समान, विद्या के बराबर तुलना में कुछ भी नहीं है। सेकंड श्लोक देखिए क्या है विद्या के लिए। नास्ति विद्या समो बंधुर्नास्ति विद्या समा सुहृत् नास्ति विद्या समम वित्तम नास्ति विद्या समम सुखम। इस श्लोक में बताया गया है कि किसी के लिए विद्या के समान कुछ भी नहीं है।
विद्या के लिए, विद्या के समान कोई बंधु नहीं होता, विद्या के समान कोई धन नहीं है और विद्या के से बढ़कर कोई सुख नहीं है। विद्या हमें अनुशासन और ज्ञान का सामर्थ्य प्रदान करती है, जो धन और सुख की तुलना में बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। यह श्लोक हमें यह भी सिखाता है कि हमें विद्या का महत्व समझना चाहिए और उसे अपने जीवन में अपनाना चाहिए। तीसरा श्लोक विद्या और जीवन के संबंध में है। आयु कर्म च विद्या च वित्तम धनमेव च पंचैतानि विलक्ष्यन्ते गर्भस्थ एव देहिना। आयु माने जीवन, जीवन, कर्म, विद्या, वित्तम माने धन और निधन माने मृत्यु। जीवन, कर्म, विद्या, धन और मृत्यु, ये पांच वस्तुएं गर्भस्थ बच्चे के द्वारा ही निश्चित की जाती हैं। मतलब ये सब चीज़ें गर्भ में ही निश्चित हो जाती हैं। कौन कौन सी? जीवन, कर्म, विद्या, धन और मृत्यु। ये पांच चीज़ें जब बच्चा गर्भ में आता है उसी समय सब निश्चित हो जाती हैं। यह श्लोक हमें बताता है कि जीवन, कर्म, विद्या, धन और मृत्यु जैसी पांच वस्तुएं हमारे जीवन के आदर्श मूल्यों से जुड़ी होती हैं। इन्हें हम अपने जीवन में संतुलित रूप से स्वीकार करना चाहिए। चौथे श्लोक में विद्या के गुण को बताया जा रहा है। विद्याभ्यास तपो ज्ञानम इंद्रियाणाम च संयमः अहिंसा गुरु सेवा च निःश्रेयस्करम परम। विद्या अभ्यास तपो ज्ञानम इंद्रियाणाम, यानी कि विद्याभ्यास, तप, तपो माने तपस्या, ज्ञानम माने ज्ञान, इंद्रियाणाम माने इंद्रियों के संयम से, इंद्रियों के संयम के माध्यम से विद्या प्राप्त की जा सकती है। विद्या अभ्यास से, तपस्या से, ज्ञान से और इंद्रियों के संयम के माध्यम से विद्या प्राप्त की जा सकती है। अहिंसा गुरु सेवा चा निःश्रेयस्करम परम। अहिंसा और गुरु सेवा ही सर्वोत्तम कार्य है। इस जगह विद्या के गुण को बताया जा रहा है। इसमें विद्याभ्यास, तपस्या, ज्ञान और इंद्रियों के संयम का महत्व बताया गया है। इन गुणों के द्वारा हम विद्या को प्राप्त कर सकते हैं। इसके साथ ही अहिंसा और गुरु की सेवा ही सर्वोत्तम कार्य है जो हमें सही मार्ग पर ले जाती है। चलिए अब अंतिम और पांचवा विद्या पर श्लोक बताने जा रहे हैं जो विद्या के स्वरूप को बताएगा। देखिए क्या है। विद्या नाम नरस्य रूपम अधिकम प्रच्छन्न गुप्तम धनम। विद्या भोगकरी यशा सुखकरी विद्या गुरुणाम गुरु।
विद्या बंधुजनो विदेश गमने विद्या परम दैवतम, विद्या राजस्व पूज्यते न ही धनम विद्या विहीनः पशु। तो इसमें विद्या के महत्वपूर्ण स्वरूप को कैसे बताया गया है कि विद्या नाम मनुष्य का सबसे बड़ा धन और यश है, जो कैसा है? प्रच्छन्न गुप्तम, जो छिपा हुआ और गुप्त है। दूसरी लाइन में बताया गया है कि विद्या भोग करी यशा सुख करी विद्या गुरुणाम गुरु। और विद्या क्या है? भोगों को प्रदान करने वाली है। देखिए, आप जब पढ़े लिखे होंगे तो आप धन कमाएँगे धन कमाएँगे तो आप भोगों को भोगेंगे। इसलिए विद्या भोगों को प्रदान करने वाली है और यश यश की प्राप्ति कराने वाली है, सुख करी है, सुख प्रदान करने वाली है और विद्या गुरुनाम गुरु, गुरुओं की भी गुरु है। तीसरी लाइन में बताया गया है, विद्या बंधुजनों विदेश गमने विद्या परम दैवतम। और विद्या विदेश गमने, विदेश जाने पर विदेश यात्रा में मार्गदर्शन का काम करती है। जैसे बंधुजनों, एक भाई मार्गदर्शन करता है एक भाई का, वैसे ही विदेश जाने पर अगर आप पढ़े लिखे हैं तो आप कहीं भी जा सकते हैं उस विद्या के प्रयोग से। तो विदेश गमने, विदेश यात्रा में विद्या मार्गदर्शन का काम करती है, बंधुजनों का काम करती है। और विद्या परम दैवतम, विद्या परम देवता है। आखिरी लाइन में बताया गया है, विद्या राजस्व पूजते, विद्या राजसभा में पूज्य होती है। न ही धनम विद्या विहीना पशु, विद्या राजसभा में पूजनी होती है, ना कि धन। विद्या विहीना पशु, और विद्या विहीन मनुष्य पशु की समान होता है। पशु की तुलना विद्या विहीन मनुष्य से की गई है। धन का महत्व यहाँ पे नहीं बताया गया है। इस श्लोक में हमें विद्या के महत्वपूर्ण स्वरूप को बताया गया है। यहाँ कहा गया है कि विद्या नर की सबसे बड़ी धन और यश है, जो बहुत गुप्त और छिपा हुआ है। विद्या भोगों को प्रदान करती है, यश की प्राप्ति कराती है और गुरुओं की भी गुरु है। विद्या हमें बंधुजनों की सहायता करती है, विदेश यात्रा में मार्गदर्शन करती है और विद्या ही परम देवता है। इसलिए विद्या राजसभा में पूज्य होती है, ना कि धन। विद्या विहीन पशु की तुलना में धन का महत्व नहीं है। ये श्लोक आपके विचार शक्ति को बढ़ाते हैं और सही निर्णय लेने में मदद करते हैं और आपको उन्नति के मार्ग पर ले जाते हैं।
और इन श्लोकों को आप अपने बच्चों को, बड़ों को, संस्कृत पढ़ने वालों को, न संस्कृत पढ़ने वालों को, सभी को आप बताइए। उम्मीद है आपको ये श्लोक पसंद आएंगे। अगर आपको ये श्लोक पसंद आते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें और हमारे चैनल Sanskrit Bodh को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।